नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, हम लोग बात कर रहे थे mppsc के बारे में और आपने देखा होगा कि एक क्लास हम लोग कवर कर चुके हैं और जिसमें आपने देखा होगा कि mppsc के पैटर्न के बारे में समझा था, mppsc का जो पाठ्यक्रम है यानी कि जो सिलेबस है उस पर भी हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी और mppsc में किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कितने नंबर के होते हैं, कितने क्वेश्चंस पेपर होते हैं, इन सब पर विस्तार से बात किए हुए हैं। और मुझे लगता है कि mppsc एग्जाम से संबंधित आपके दिमाग में कोई भी सवाल आ रहा होगा तो इस क्लास में उसका जवाब मिल जाएगा। अगर फिर भी आपके सवाल का जवाब नहीं मिलता है तो आप लोग बताइएगा, उसका भी जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। अब हम लोग बात करेंगे mppsc के पुराने पेपरों के बारे में और सबसे पहले हम लोग प्रीलिम्स के 2015 से लेकर 2020 तक के जो भी पेपर हुए हैं उन सब पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं, एक पहला जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट कहते हैं, जिसे आप लोग जीएस फर्स्ट पेपर कह देते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और प्रथम प्रश्न पत्र होता है और इसमें आप देखेंगे कि आपको दो घंटे का समय आपके पास रहता है, सौ क्वेश्चंस रहते हैं, दो सौ नंबर के रहते हैं। आप देखेंगे एक क्वेश्चंस दो नंबर का रहता है और याद रखिए दोनों भाषाओं में ये छपा रहता है, हिंदी में और भी इंग्लिश में भी। अगर आपको क्वेश्चंस को किसी को लेकर कंफ्यूज है आप लोग तो दोनों भाषाओं में उसे पढ़ लिया करिएगा, ठीक है। और माइनस मार्किंग नहीं होती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और परीक्षार्थियों के लिए जो निर्देश दिए जाते हैं इनसे इन्हें अच्छे से पढ़ लिया करिएगा। और आप सभी जानते हैं कि चार सेट होते हैं, ए बी सी डी, तो ए आपका ए सेट है, ठीक है। और चलिए अब हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्या पूछ रहा है पहला क्वेश्चन आपसे? आपसे कह रहा है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है? इसमें ए ऑप्शन कह रहा है विश्व बैंक, बी कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, सी कह रहा है एशियाई विकास बैंक और डी आपसे कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संघ। तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के ये जारी करता है आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट। और आप लोगों से कई बार बोल चुका हूं कि देखिए जो भी आपके महत्वपूर्ण संगठन है, फिर चाहे वो राष्ट्रीय संगठन हो या अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो, इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहे हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। आप लोग mppsc को ले लीजिए, यूपीपीसीएस को, बिहार पीसीएस को, राजस्थान, छत्तीसगढ़, या फिर आप देखिए सिविल सर्विस को, या फिर और भी आपके वनडे एग्जाम होते हैं उनमें भी डायरेक्ट क्वेश्चन इनसे पूछे जाते रहते हैं। और आपके सभी संगठनों को कवर किया हुआ है और महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना रखी है, उसमें आपको सभी संगठन मिल जाएंगे। फिर भी आपको लगता है कि कोई संगठन छूटा हुआ है तो आप बताइएगा, उसे भी हम लोग कवर कर लेंगे।
अगर हम लोग विश्व बैंक के बारे में बात करें, इसमें चारों संगठनों के बारे में आपको बता देते हैं, अगर कभी क्वेश्चंस पूछे तो आंसर आप लोग दे पाए। तो विश्व बैंक की स्थापना, वर्ल्ड बैंक की स्थापना जुलाई 1944 में हुई थी और इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो वॉशिंगटन डीसी यूएसए में आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अगर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की बात करें तो आप देखेंगे इसे आप लोग इंग्लिश में क्या दे, कह देते हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, आईएमएफ भी कह देते हैं। इसकी स्थापना आप देखेंगे 27 दिसंबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी में देखने को मिलेगा, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग एशियाई विकास बैंक की बात करें, एशियन डेवलपमेंट बैंक भी आप लोग कहते हैं, एडीबी कह देते हैं शॉर्ट में, तो इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको फिलीपींस में देखने को मिलेगा, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग इंटरनेशनल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संघ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, जिसे आप लोग शॉर्ट में आई एल ओ कह देते हैं, इसकी स्थापना 11 अप्रैल 1919 में हुई थी, सबसे पुराना संगठन है और इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा का संबंध किससे है, बताइए, क्या बताओगे? तो इसमें आप देखेंगे कि भारत पाकिस्तान, भारत बांग्लादेश, भारत नेपाल, भारत भूटान। तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि भारत बांग्लादेश, और आप सभी जानते हैं कि हमारा पड़ोसी है बांग्लादेश, आप समझ रहे हैं। और एक समझौता एक्सप्रेस रेल सेवा भारत और पाकिस्तान के बीच चलाई गई थी, आपको मालूम हो। और जो मैत्री एक्सप्रेस है ये भारत बांग्लादेश के बीच चलाई गई थी। और आपको मालूम होना चाहिए कि 1971 में जब भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था तो उसमें एक नया देश उभर के आया था बांग्लादेश, उसी बांग्लादेश की बात की जा रही है। और 1971 में हम देखिए हमारे देश की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ऑडी किस देश की कार बनाने वाली कंपनी है। अगर आप लोगों की कारों में दिलचस्पी होगी तो आप लोगों को मुझे लगता है कि इसे मालूम ही होगा। जापान, जर्मनी, इंग्लैंड, भारत, बताइए। तो याद रखिए जर्मनी की है। कहाँ की है? जर्मनी की। और इसे आपको बता दूं कि वॉक्सवैगन समूह बनाता है इसे, ऑडी को। आप लोग कहते हैं ना कि ऑडी कार खरीद लिए, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है? ये कह रहा है कि इग्नाइटिस माइंड्स नामक किताब किसने लिखी थी? विक्रम सेठ, दलाई लामा, एपीजे अब्दुल कलाम और अनीता देसाई, बताइए। तो याद रखिएगा कि इस पुस्तक को लिखा था एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। किसने?
हमारे पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं ना डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब, इन्हीं के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया था। और आप सभी जानते होंगे कि इनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 में हुआ था तमिलनाडु में, और मिसाइल मैन भी कहा जाता था, ग्यारहवें राष्ट्रपति चुने गए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है आपसे? कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की सरकार ने मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया था? और याद रखिए करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो आप लोगों को ज़्यादा इसमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। ऐश्वर्या राय बच्चन, माधुरी दीक्षित, सानिया मिर्जा, साइना नेहवाल। तो याद रखिए इसमें माधुरी दीक्षित थी। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। नवजात शिशु एवं मातृत्व को सुरक्षित एवं सक्षम जीवन प्रदान करने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा एक मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य अभियान चलाया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, क्या कह रहा है? यू एंड मी अभियान किससे संबंधित है? यू एंड मी अभियान किससे संबंधित है? हैजा, डेंगू, मलेरिया, एड्स। तो याद रखिए डेंगू से संबंधित था। यू एंड मी डेंगू से संबंधित था। और इस अभियान की शुरुआत की बात करें तो 11 मार्च 2014 को डेंगू को खत्म करने के लिए चलाया गया था। ये आप लोग याद रखिएगा। और अपने आसपास सफाई रखा करिएगा। आप सभी जानते हैं कि जब गंदगी फैलती है तो मच्छर पनपते हैं और उसी से आपको इस तरह की बीमारियां होती हैं, डेंगू हो जाता है, मलेरिया हो जाती है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है? मध्य प्रदेश राज्य संग्रहालय भोपाल को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? मध्य प्रदेश राज्य संग्रहालय भोपाल को पूर्व में किस नाम से जानते थे? किंग जॉर्ज, जॉर्ज संग्रहालय, एडवर्ड संग्रहालय, वाकनकर संग्रहालय, भंडारकर संग्रहालय। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी भी है, तो याद रखिए इसमें आपका एडवर्ड संग्रहालय के नाम से इसे जाना जाता था। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या लगाओगे? बी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने आठ, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि शाहनामा का लेखक कौन था? शाहनामा का लेखक कौन था? उतबी, फिरदौसी, अलवर्णी या फिर वर-, बर्नी? बताइए। तो याद रखिए इसमें फिरदौसी, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्या है? बी ऑप्शन आप लोग बिल्कुल सही लगाएंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। और ये क्वेश्चंस तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मालूम होना चाहिए। हमारे देश में संस्कृति को हम लोग ज़्यादा मानते हैं, पुरानी परंपराओं को ज़्यादा मानते हैं। तो संस्कारों की कुल संख्या कितनी होती है?
आप समझ रहे हैं संस्कारों की कुल संख्या कितनी होती है? और आपने देखा होगा कि आप लोग संस्कारों के बारे में बात करते रहते हैं, दस, बारह, पंद्रह, सोलह। तो आप सभी को मालूम होगा कि सोलह। आप देखते हैं कि संस्कारों की कुल संख्या सोलह होती है, जिनमें आप देखेंगे गर्भाधान, पुंसवन, फिर सीमंतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण, नियक्रमण, अग्नाप्रश्न, मुंडन, कर्णभेद, उपनयन, वेदारंभ, समावर्तन, विवाह, वानप्रस्थ, संन्यास और अंतिम में अंत्येष्टि। ठीक है, इस तरह के सोलह होते हैं आपके। अगला क्वेश्चन है दस, क्या पूछ रहा है? एक कह रहा है अभिलेखों में किस शासक का उल्लेख पियदस्सी एवं देवानाम प्रिय के रूप में किया गया है? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, समुद्रगुप्त, हर्षवर्धन। तो आप सभी जानते हैं कि मौर्य शासक को आप लोग जानते हैं कि नहीं अशोक को? तो इसमें याद रखिए अशोक, बी ऑप्शन आप लोग बिल्कुल सही लगाएंगे। क्या लगाओगे? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका। और अशोक को पुराणों में अशोक वर्धन के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे? इंडिका, और ये क्वेश्चन आप देखिए कई परीक्षाओं में आपका पूछा जा चुका है। इंडिका का लेखक कौन था? प्लूटार्क, जस्टिन, हेरोडोटस, मेगस्थनीज। तो आप सभी को मालूम होगा इसमें, तो मुझे लगता है कि मालूम होना भी चाहिए। तो याद रखिए मेगस्थनीज, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही लगाएंगे आप लोग। क्या लगाओगे? डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और चंद्रगुप्त मौर्य का नाम आप लोग सुने हैं, उनके दरबार में ग्रीक राजदूत थे, ठीक है, मेगस्थनीज। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? सत्रह सौ तिरपन, सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ चौंसठ और सत्रह सौ तिहत्तर। बताइए आप लोग। तो याद रखिए सत्रह सौ तिहत्तर होगा इसमें। क्या होगा? सत्रह सौ तिहत्तर। और इसमें आप देखिए इसकी विशेषताओं की बात करें तो कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया की, करने की बात की गई थी और कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई थी इसमें, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई थी? विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त की गई थी? और आप सभी जानते हैं कि पहले अगर किसी महिला का पति अगर खत्म हो जाता था तो आप देखते थे कि उसे जबरदस्ती आग में ढकेल दिया जाता था। तो सती प्रथा की बात हो रही है। तो अठारह सौ पच्चीस, अठारह सौ सत्ताईस, अठारह सौ उनतीस और अठारह सौ तीस। तो याद रखिए अठारह सौ उनतीस की बात है। और आप सभी जानते हैं कि राजा राम मोहन राय का काफ़ी सहयोग रहा है इसमें। और विलियम बेंटिंक ने दिसंबर अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित कर दिया गया था। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन सा मुगल बादशाह रंगीला के नाम से जाना जाता है? कौन से मुगल बादशाह को आप लोग रंगीला के नाम से जानते हैं? फर्रुख सियर, रफ़ी उद दराजत, मोहम्मद शाह और रफ़ी उद दौला। तो याद रखिए मोहम्मद शाह को आप लोग रंगीला के नाम से जानते थे। किसके? रंगीला, रंगबाज, समझ रहे हैं आप लोग। मोहम्मद शाह मुगल बादशाह रंगीला के नाम से जाना जाता था और ये बारहवां मुगल बादशाह था। इसका शासनकाल की बात करें तो सत्रह सौ उन्नीस से लेकर सत्रह सौ उनचास तक रहा था। ये सुंदर युवतियों के प्रति अत्यधिक रुझान के कारण इसे रंगीला बादशाह भी कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पंद्रह, गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकार किसे नियुक्त किया था? किसने? गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? गुरु रामदास को, गुरु अमरदास को, गुरु हर राय को, गुरु आनंद अंगद को। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि गुरु अंगद को। गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी गुरु अंगद को नियुक्त किया था। और गुरु अंगद की बात करें तो अठारह सौ उनतालीस से लेकर बावन तक ये सिखों के दूसरे गुरु थे। ठीक है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है सोलह, खुसरो किस मुगल बादशाह का पुत्र था? खुसरो किस मुगल बादशाह का पुत्र था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर बहादुर शाह प्रथम? बताइए इसमें। तो याद रखिए इसमें आप दे, देखेंगे जहांगीर का था ये, जहांगीर का। ठीक है, और ये सबसे बड़ा पुत्र था इसका, जहांगीर का। और आप देखेंगे इसने अपने पिता के विरुद्ध ही एक तरह से विद्रोह कर दिया था। आप समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, चार्ल्स वुड का आदेश पत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? चार्ल्स वुड का आदेश पत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? शिक्षा, व्यापार, प्रशासनिक सुधार, सैन्य सुधार। क्या लगा होगा? शिक्षा से संबंधित था। चार्ल्स वुड का आदेश पत्र शिक्षा से संबंधित था, याद रखिएगा। और इस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, तो चार्ल्स वुड का जो आदेश पत्र था इसे ही कहा जाता है। और इसमें कहा गया था कि उच्च शिक्षा को अंग्रेजी भाषा के माध्यम से दिए जाने पर बल दिया गया था, लेकिन याद रखिए साथ ही देसी भाषा के विकास को भी महत्व दिया गया था। और ग्राम स्तर पर यानी कि गांव के स्तर पर देसी भाषा के माध्यम से अध्ययन के लिए प्राथमिक पाठशालाएं स्थापित हुई थी। और इसके साथ ही जिलों में हाई स्कूल स्तर के एंग्लो वर्नाकुलर कॉलेज भी उस समय खोले गए थे। अंग्रेजों के समय की बात हो रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल, 22 मार्च, 7 अप्रैल, 7 मार्च। तो याद रखिए 22 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। और 22 मार्च की बात करें तो इससे भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। विश्व जल दिवस मनाया जाता है। और 7 अप्रैल को आप सभी को मालूम होगा कि आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ के बारे में सुने हैं आप लोग? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सुने हो या नहीं सुने हो? इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 19, क्या पूछ रहा है? ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रदेश में पिग्मी पाए जाते हैं? बताइए। सहारा, कालाहारी, विषुवत रेखीय वन, पंपास। क्या करोगे इसमें? याद रखिए सी ऑप्शन लगाओगे आप लोग, विषुवत रेखीय वन में। 19 में क्या लगाओगे? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। कांगो बेसिन आप लोग सुने हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है 20, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि ग्रेट बैरियर रीफ कहां पर स्थित है? ग्रेट बैरियर रीफ कहां स्थित है? प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में, भूमध्य महासागर में, अटलांटिक महासागर में। तो आप सभी जानते हैं प्रशांत महासागर में है। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा सागर है, आप इसके नाम से ही समझ रहे होंगे। प्रशांत जो जितना बड़ा होता है उतना ही शांत होता है। प्रशांत महासागर में आपको देखने को मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया की पूर्वी तटीय क्षेत्र में आपको देखने को मिलेंगे मूंगे की चट्टानें, ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 21, अल्फा अल्फा क्या है? अल्फा अल्फा ये क्या है? एक प्रकार की घास, एक जनजाति है, एक पशु है, या फिर एक नगर है।
बताइए। तो याद रखिए एक प्रकार की घास है ये। क्या है? एक प्रकार की घास है, ठीक है। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 22, क्या कह रहा है? ओजोन परत को सर्वाधिक नुकसान पहुंचाने वाला वाले प्रदूषक हैं। ओजोन परत को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाला प्रदूषक है। और याद रखिए ओजोन परत जो ऊपर से हानिकारक किरणें आती है ना, उसे रोकता है और हमारी सुरक्षा करता है हमारी त्वचा की। Hydrocarbon, carbon dioxide, nitrous oxide, chlorofluorocarbon. तो मुझे तो लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और जो आप सभी जानते हैं कि एयर कंडीशन, कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर, इन सबसे निकलता है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 23, गरजती चालीसा, प्रचंड पचासा, चीखता साठा, ये क्या है? समुद्री तूफान है या दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिमी पवने, उत्तरी गोलार्ध में पश्चिमी पवने, या फिर प्रशांत महासागरीय धाराएं? बताइए क्या है? तो याद रखिए दक्षिणी गोलार्ध में आप देखेंगे पश्चिमी पवने हैं, उन्हीं के नाम है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। और ये सभी नाविकों ने नाम दिए हुए हैं, समझ रहे हैं आप लोग। चलिए आगे हम लोग चलते हैं, हम चलें 24 क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। 24 क्वेश्चंस पूछ रहा है हमसे, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का कॉफी पोर्ट कहलाता है? कॉफी पोर्ट की बात हो रही है। Sao Paulo, Santos, Rio de Janeiro, Buenos Aires. तो याद रखिए इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। इसे संतोष भी कह देते हैं, कई लोग संतोष भी कह देते हैं, तो आप लोग जिस तरह से आपको याद रहे कर सकते हैं। ब्राजील का सेंटोस बंदरगाह को कॉफी बंदरगाह, बंदरगाह के नाम से हम लोग जानते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है 25, समान वर्षा वाले क्षेत्रों को जोड़ने वाली रेखा कही जाती है। समान वर्षा वाले जो क्षेत्र होते हैं उन्हें जोड़ने वाली रेखा की बात हो रही है, उसे क्या कहते हैं बताइए? आइसोबार, आइसोहाइट, आइसोथर्म, आइसोहेलाइन। तो याद रखिए इसे आइसोहाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? समान वर्षा वाले क्षेत्र को जोड़ने वाली रेखा को आप लोग आइसोहाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? आइसोहाइट। 25 में क्या लगाओगे? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अलकनंदा और भागीरथी, अलकनंदा और भागीरथी मिलती है, कहाँ मिलती है? विष्णु प्रयाग में, देवप्रयाग में, कर्णप्रयाग में या बद्रीनाथ में?
बताइए कुछ इसमें। देवप्रयाग में मिलती हैं। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। जहां अलकनंदा और भागीरथी आपस में मिलती है ना, उसे देवप्रयाग आप लोग कहते हैं। और जहां से गंगा हरिद्वार के निकट मैदानी भाग में प्रवेश भी करती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है सत्ताईस। ये कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला स्थित है? और आपने देखा होगा सबरीमाला मंदिर काफी चर्चा में भी रहा है, सुर्खियां बटोरता रहा है। यहाँ देखिए महिलाओं को रोकने की बात की जाती थी और आपने देखा है कि हमारे न्यायालय को हस्तक्षेप करना पड़ा इसमें। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि कहाँ है, केरल में है। कहाँ है? केरल में है। अब आप लोग कहेंगे कि केरल के बारे में कुछ बता दीजिए हमें। क्या है केरल के सबरीमाला एक केरल में है आपका, ठीक है। और केरल के बारे में अगर हम लोग बात की जाए तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इसकी राजधानी क्या है केरल की। बताइए कुछ, आप लोग भी बता दीजिए कुछ। तो इसकी राजधानी है तिरुवनंतपुरम। और आपको मालूम होना चाहिए कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो एक सौ चालीस सीटें हैं, राज्यसभा में नौ सीटें हैं, लोकसभा में आपको बीस सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अट्ठाईस। भारत की किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चाइना तीनों देशों से मिलती है? और मैंने आप लोगों से कई बार बोला है कि आप लोग देखिए सब अपने भारत की map को कम से कम अपने एक तरह से दिमाग में रख लीजिए, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ही आ, एक तरह से आपके ये सरल क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप लोगों ने भारत की map को अगर आपको याद होगा तो आसानी से इसके जवाब दे पाएंगे आप लोग। किस राज्य की सीमा कौन से देश से लगती है, कितने राज्यों से लगती है, ये छोटे छोटे क्वेश्चंस आ जाते हैं कई बार। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, पश्चिमी पश्चिम बंगाल और सिक्किम। तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा कि इसमें क्या लगा दो, सिक्किम लगा दोगे। और सिक्किम के बारे में अगर हम बात करें, किसकी, सिक्किम, सिक्किम, तो इसकी सीमा अगर आप देखें तो नेपाल से भी लगती है, भूटान से भी लगती है और चाइना से भी लगती है, तीनों देशों से लगती है। और सिक्किम को अगर आपको मालूम होगा तो इसकी गठन इसे राज्य बनाया गया था दस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर में, और इसकी राजधानी गंगटोक है। किसकी? सिक्किम की। और यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो बत्तीस हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनतीस। बैलाडीला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? लोह अयस्क, बॉक्साइट, कोयला, अभ्रक। किसके लिए प्रसिद्ध है?
तो याद रखिए ये आपका लोहे अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। क्या है? ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें, ठीक है। और बेला बेलाडीला लोहे अयस्क उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीस, भारत में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में अभ्रक का और सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? झारखंड, राजस्थान, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। बताइए। तो इसमें आप देखेंगे क्या है? डी ऑप्शन। क्या है डी ऑप्शन में? आंध्र प्रदेश। क्या लगाओगे? D option Andhra Pradesh. अब आप लोग कहेंगे कि आंध्र प्रदेश के बारे में कुछ बता दीजिए, तो आंध्र प्रदेश के बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन यही है कि भाषाई आधार पर गठित होने वाला राज्य कौन है? तो याद रखिए आंध्र प्रदेश, ठीक है। और इसे उन्नीस सौ तिरपन की बात हो रही है और इसकी राजधानी की बात करें तो विशाखापट्टनम। यहाँ विधान परिषद में आप देखेंगे विधान परिषद में अंठावन सीटें हैं, विधानसभा में एक सौ छिहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में पच्चीस सीटें हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि विधानसभा आपका आंध्र प्रदेश से अलग करके ही तेलंगाना बनाया गया था दो हज़ार चौदह में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतीस, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि तालचेर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र कहाँ है? तालचेर या तलचेर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र कहाँ है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार या फिर उड़ीसा? बताइए। तो याद रखिए इसमें उड़ीसा लगाओगे आप लोग। इकतीस में क्या लगाओगे? उड़ीसा। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और उड़ीसा के बारे में अगर हम लोग बात करें, किसके बारे में? उड़ीसा के बारे में, तो याद रखिए यहाँ के मुख्यमंत्री काफ़ी चर्चा में रहते हैं और आप सभी को मालूम होगा कि अच्छे मुख्यमंत्री माने जाते हैं, बाकी राज्यों की तुलना में बहुत अच्छे मुख्यमंत्री भी कहा जाता है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है और इसे राज्य बनाया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। यहाँ विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें देखने को मिलेगी, लोकसभा में बीस सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है। ये उड़ीसा के बारे में कुछ पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मानव विकास सूचकांक का आधार क्या है? मानव मानव विकास सूचकांक का आधार क्या है?
ए ऑप्शन आपसे क्या कह रहा है? स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, जीवन स्तर। बी कह रहा है स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार। सी कह रहा है स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर। और डी कह रहा है शिक्षा, रोजगार, जीवन स्तर। इन चार ऑप्शन में से एक तो सही होगा। अब आपको सही ऑप्शन बताना है, बताइए। तो याद रखिए इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। मानव विकास सूचकांक का आधार होता है स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर। मानव विकास के बारे में कुछ और भी बता देते हैं, क्योंकि आपको देखेंगे इससे कई बार क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है मानव विकास सूचकांक के बारे में। और आप देखिए कि इसे जारी कौन करता है, सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आ जाता है। राष्ट्रीय विकास रा, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम आप लोग सुने हो, इसके द्वारा मानव विकास रिपोर्ट जारी की जाती है, ठीक है। और अगर आप लोगों के मन में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के बारे में सवाल आ रहा हो तो 22 नवंबर 1965 में इसकी स्थापना हुई थी और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। और आप देखते होंगे कि हमारी स्थिति इसमें बहुत बुरी रहती है, समझ रहे हैं आप लोग, तो ये भी कई बार पूछ लेता है। देखिए जब भी कभी कभी रिपोर्ट जारी की जा रही हो और सूचकांक जारी किए जा रहे हैं तो उसमें अपने देश की स्थिति क्या है, उसे कौन जारी करता है, किन बातों को ध्यान में रखते हुए जारी किया जाता है, हमारे पड़ोसियों की क्या हालत है, ऊपर से टॉप कौन कर रहा है, नीचे से टॉप कौन कर रहा है, इन सब बातों का ध्यान रखा करिएगा और इन्हीं से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य क्या था? पांचवी पंचवर्षीय योजना का योजना का मूल उद्देश्य क्या था? गरीबी हटाओ, सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार, समावेशी विकास, अपवर्जी विकास। बताइए, ये बात हो रही है पांचवी पंचवर्षीय योजना की। इसमें क्या लगाओगे आप लोग? ए ऑप्शन, गरीबी हटाओ। गरीबी हटाओ पंचवर्षीय पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल उद्देश्य था और इस योजना में पहली बार गरीबों और बेरोजगारी पर ध्यान दिया गया था। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में आप लोग सुने हो? बारहवीं पंचवर्षीय तक चली है, आपने देखा होगा। फिर आप क्या योजना आयोग की जगह आपका नीति आयोग आ चुका है, तो इसलिए आपने देखा है कि उसे रोक दिया गया है वैसे, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और पांचवी योजना की बात करें अगर हम लोग पंचवर्षीय की, तो उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक चली थी, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंतीस। एक कह रहा है द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? Solow model, Domar model, Robinson model, Mahalanobis model. तो याद रखिएगा इसमें क्या लगाओगे, इसमें लगाओगे आप लोग महालनोबिस मॉडल। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और इसकी अगर हम लोग शुरुआत की बात करें तो 1956 से लेकर इकसठ तक इसका समय रहा था, ठीक है। महालनोबिस के मॉडल पर आधारित थी, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, भारत भारतीय संविधान के अंतर्गत प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? भारतीय संविधान के अंतर्गत प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ तिरपन में। तो याद रखिए उन्नीस सौ बावन में हुए थे। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रथम आम चुनाव हुए थे उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। और राज्यसभा के गठन की बात करें तो आप देखेंगे तीन अगस्त उन्नीस सौ बावन में को किया गया था, जबकि प्रथम लोकसभा का गठन छह मई उन्नीस सौ बावन में किया गया था। यहाँ आप लोगों को तीन डेट के बारे में और बता देते हैं, इनसे कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है और कई बार आप लोग कंफ्यूज भी रहते हैं। एक तो पंद्रह अगस्त है, एक छब्बीस नवंबर है और एक आपका छब्बीस जनवरी है। देखिए पंद्रह अगस्त को आप सभी जानते हैं, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली, तो हम लोग उसे स्वतंत्रता दिवस के बारे में मना लेते हैं आज़ादी के रूप में। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ संविधान लागू हो चुका था, तो छब्बीस नवंबर को आप लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। और याद रखिए छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को एक तरह से हमारा देश गणतंत्र एक तरह से पूरी तरह से आज़ाद हो चुका था। कई संस्थाओं का आपने देखा होगा जन्म हो चुका था छब्बीस जनवरी के बाद, तो गणतंत्र दिवस के रूप में हमारा देश बन चुका था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा? संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा था? B R Ambedkar, Mahatma Gandhi, Deendayal Upadhyay, Mohammad Ali Jinnah. तो याद रखिए बी आर अंबेडकर साहब ने। और आप सभी जानते हैं कि संविधान का पिता भी कहा जाता है इन्हें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, दल बदल निरोध कानून किस संविधान संशोधन विधेयक से संबंधित है? इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन। एक क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए, दल बदल निरोधक कानून समझ रहे हैं आप? किस का संविधान संशोधन विधेयक से संबंधित है बताइए इसमें? तो बावनवां संविधान संशोधन है। और इससे आपको बता दूं कि कई बार क्वेश्चंस पूछा जा चुका है और 1985 की बात है और 10वीं अनुसूची जोड़ी गई थी इसमें, और जो आप देखते हैं कि दल बदल विरोधी कानून से संबंधित है, ठीक है। तो इसमें आप लोग बी लगाओगे, क्या लगाओगे? बी लगाओगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने 38 क्या कह रहा है? ये कह रहा है भारत में संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? भारत में संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? आपके सामने क्वेश्चन है संसद, राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए इसमें सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? सर्वोच्च न्यायालय को, सुप्रीम कोर्ट। और सुप्रीम कोर्ट के बारे में कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी, समझ रहे हैं। और आप अगर संविधान का आर्टिकल 124 उठा के देखेंगे ना, तो संविधान सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है इस आर्टिकल में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विदेशी व्यापार का भुगतान संबंधित है। विदेशी व्यापार भुग-, का भुगतान संबंधित है आपको आयातों के गुणों से, निर्यातों के गुणों से, विदेशी व्यापार गुणक से, भुगतान संतुलन से। तो याद रखिए भुगतान संतुलन से, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप लोग इकोनॉमी पढ़े होंगे तो आपको मालूम ही होगा। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, सतत आर्थिक विकास से अभिप्राय है, यानी कि इनका कहने का मतलब है कि सतत आर्थिक विकास से का मतलब क्या है? वर्तमान पीढ़ी के विकास के साथ साथ भविष्य का आर्थिक विकास, वर्तमान पीढ़ी का केवल आर्थिक विकास, औद्योगिक विकास, कृषि विकास। तो याद रखिए इसमें ए ऑप्शन आप लोग बिल्कुल सही लगाएंगे, वर्तमान पीढ़ी के विकास के साथ साथ भविष्य की का आर्थिक विकास, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, और याद रखिए अगले क्वेश्चन से, से क्वेश्चंस कई बार पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चंस नाबार्ड के बारे में। नाबार्ड संबंधित है राष्ट्रीय कृषि विकास संस्था, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्था, राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण बैंक एवं ग्रामीण विकास, राष्ट्रीय वित्तीय संस्था। तो याद रखिए राष्ट्रीय कृषि बैंक तथा ग्रामीण विकास विकास से संबंधित है। 41 में आप लोग क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे। और राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास की बात करें, इसे शॉर्ट में आप लोग नाबार्ड कह देते हैं, ये मुंबई में आपको देखने को मिलेगा। और इसकी स्थापना राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक अधिनियम के द्वारा की गई थी 12 जुलाई 1982 में। ये, ये डेट याद रखिएगा, कई बार पूछ लिया है। नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? बाई बारह जुलाई 1982 में, ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ था? लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ था? जापान, भारत, ब्रिटेन, अमेरिका। तो याद रखिए कि अमेरिका से हुआ था। और अभी सबसे बड़े अगर हम लोग लिखित संविधान की बात करें तो भारत का संविधान आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तारकुंडे समिति का गठन किस उद्देश्य से किया गया था? और इस तरह की जो भी कमेटी गठित की जाती है उनके बारे में जरूर याद रखिए कि रख लिया करिएगा, क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। चुनाव आयोग से संबंधित है, पंचायती राज में सुधार, जिला प्रशासन में सुधार, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए चुनाव सुधार से संबंधित थी आपकी तारकुंडे समिति, और इसका गठन एक तरह से चुनाव के उद्देश्य, चुनाव सुधार उद्देश्य से किया गया था, और ये उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर की बात है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, वित्त आयोग एवं योजना आयोग के परस्पर विलय का प्रस्ताव किसने दिया था? अब वैसे ही आपका योजना आयोग खत्म हो चुका है, आपने देखा होगा। तो D D Basu, Bhalchand Goswami, M B Mathur और आशुतोष पांडे। तो याद रखिए एम बी माथुर ने वित्त आयोग और योजना आयोग के परस्पर विलय का प्रस्ताव दिया था। क्या लगाओगे? C option. बात वित्त, वित्त आयोग और वित्त आयोग के बारे में अगर हम लोग बात करें, जिसे फाइनेंस कमीशन भी कह देते हैं आप लोग, 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना की गई थी, आपको मालूम होना चाहिए। और अभी आप देख रहे हैं कि पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है। अनुच्छेद 280 आप लोग देखेंगे तो वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है, ठीक है। और योजना आयोग, अगर योजना आयोग की बात करें हम लोग तो 15 मार्च 1950 में इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन आप सभी जानते हैं कि 2014 में आपका एक तरह से घोषणा हो चुकी थी हमारे प्रधानमंत्री मोदी द्वारा, और 1 जनवरी 2015 को आपने देखा होगा कि नीति आयोग आ चुका है योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके। 44 में क्या लगाओगे बताओ? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 45, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, या फिर आप देखिए पर्यावरण मंत्री। एक क्वेश्चन हटा दिया गया था, क्या कर दिया गया था?
हटा दिया गया था। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, इस पर आपत्ति दर्ज की गई थी और इसके बाद क्या हुआ था कि इसे हटा दिया गया था। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगर हम लोग केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना 22 सितंबर 1974 में की गई थी। तो इसका अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग जरूर इसका आंसर दे पाएँ। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इनमें से कौन नवीनीकृत संसाधन नहीं है? इनमें से कौन नवीनीकृत संसाधन नहीं है? जल की ऊर्जा, सूर्य की ऊर्जा, पृथ्वी की ऊर्जा, उपयुक्त में से कोई नहीं। ये सभी देखिए, याद रखिए कि ये सभी आपके हैं, ये आपके बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन होगा आपका। ठीक है, संसाधन नहीं है पूछ रहा है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि ये सब हैं, तो इसमें आप लोग डी लगाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन जलवायु परिवर्तन का संकेतक नहीं है? कौन जलवायु परिवर्तन का संकेतक नहीं है? वनस्पतिक संकेतक, हिमीय संकेतक, विवर्तनीय संकेतक, दीर्घकालीन परिवर्तन। तो याद रखिए दीर्घकालीन परिवर्तन नहीं है इसमें, डी ऑप्शन आप लोग लगाएंगे इसमें। अगला क्वेश्चन हमारे सामने 48, ये पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सामाजिक प्रदूषक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सामाजिक प्रदूषक नहीं है? गरीबी, सांप्रदायिक दंगा, बलात्कार, कृषि प्रदूषण। तो याद रखिए कृषि प्रदूषण नहीं है, बाकी तीनों आपके हैं। फिर चाहे गरीबी हो, सांप्रदायिक दंगे हो या फिर बलात्कार हो, ये सामाजिक प्रदूषण है। ठीक है, तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कौन सा भाग सुनामी प्रभावित क्षेत्र नहीं है? कौन सा भाग सुनामी प्रभावित क्षेत्र नहीं है? बर्मा का, बर्मा म्यांमार का तटीय क्षेत्र, गुजरात का तटीय क्षेत्र, बंगाल की खाड़ी का तटीय क्षेत्र, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए गुजरात का तटीय क्षेत्र, गुजरात का तटीय क्षेत्र एक तरह से सुनामी प्रभावित क्षेत्र क्या है, क्षेत्र नहीं है, और बाकी इनमें सभी देखने को मिलेंगे आपको। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक लवणता किस सागर में पाई जाती है? सर्वाधिक लवणता किस सागर में पाई जाती है? मृत सागर, लाल सागर, हिंद महासागर, अरब सागर। तो याद रखिए मृत सागर में, इसमें आप देखेंगे 34.2% के आसपास पाई जाती है, मृत सागर में सर्वाधिक पाई जाती है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने। देखिए, इससे कई बार आपके क्वेश्चंस आप देखते होंगे कि आपके S T S C act थे, जो मानव अधिकार अधिनियम था, इससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते थे। लेकिन आपको मालूम होगा कि आपका नया पाठ्यक्रम आ चुका है, तो क्वेश्चंस तो मुझे लगता है कि एक दो आते रहेंगे, लेकिन अब कम पूछे जाएंगे, उतनी संख्या में नहीं पूछे जाएंगे। आप देखते थे कि बाईस तेईस क्वेश्चंस तक पूछ लेता है प्रश्न। इक्यावन क्वेश्चंस पूछ रहा है कि उन्नीस सौ नब्बे में अनुसूचित जाति एवं जनजातीय राष्ट्रीय आयोग की रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जाति और जनजाति के अत्याचार का कारण नहीं है भूमि निर्वसन, बंधुआ मजदूरी, ऋणग्रस्तता, धार्मिक कारण। तो याद रखिए ऋणग्रस्तता इसमें नहीं था, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में अनुसूचित जाति और जनजाति राष्ट्रीय आयोग की रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जाति और जनजाति के अत्याचार का कारण ऋणग्रस्तता नहीं है, और बाकी तीनों आप देखेंगे थे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बावन, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के किस अधिनियम के अंतर्गत अत्याचार निवारण कानून लागू किया गया है? अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे, अधिनियम उन्नीस सौ नवासी, अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इसमें याद रखिए अनु आपका अधिनियम उन्नीस सौ नवासी होगा, ठीक है। यानी कि आप लोग क्या लगाओगे बावन में? बावन में लगाओगे आप लोग बी ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक अधिकार दिए गए हैं? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक अधिकार दिए गए हैं? अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद अठारह, अनुच्छेद सत्रह। बताइए। तो याद रखिए अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत। इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। आपके संविधान के भाग तीन में आप लोग मौलिक अधिकार पढ़ते होंगे ना, तो अगर आप लोगों ने अच्छे से पढ़े होंगे तो आपको मालूम भी होगा। अगला क्वेश्चन है, सतत विकास का आधार है। सतत विकास का आधार है सामाजिक दृष्टिकोण, आर्थिक दृष्टिकोण, पर्यावरणीय दृष्टिकोण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें याद रखिए उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या लगाओगे सैंतालीस में? सैंतालीस में क्या लगाओगे? माफ करिए सैंतालीस में नहीं, चौवन में क्या लगाओगे? डी ऑप्शन लगाओगे। और वैसे आपको बता दूं कि इसे भी हटा दिया गया था बाद में, mppsc के द्वारा जो संशोधित आंसर की आई हुई थी ना, उसमें हटा दिया गया था। mppsc के द्वारा गलत माना गया था। ना तो आपको उसका नंबर मिलेगा और आप देखिए कि वो क्वेश्चंस कम हो जाएंगे, उसके आधार पर कट ऑफ बनती है फिर आपकी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? काला, पीला, लाल, नीला। तो याद रखिए काला नहीं है, काला रंग प्राथमिक रंग नहीं है, जबकि बाकी के सभी जो रंग हैं ये प्राथमिक रंग है।
अगला है, किसने आविष्कार किया कि पेड़ पौधों में जीवन होता है? किसने ये आविष्कार किया कि पेड़ पौधों में जीवन होता है? Robert Koch, JV JC Bose, Benjamin Franklin, Louis Pasteur. तो याद रखिए ये किसने किया था? जेसी बॉस ने, ठीक है। और आपने देखा होगा कि आपके बूढ़े बुजुर्ग या कोई विज्ञानी हो, वनस्पति विज्ञानी हो, तो आपने देखा होगा कि रात में अगर आप लोग फल तोड़ने जाते हैं तो आपको रोकते हैं वो लोग कि वो सो रहे होंगे पेड़। मेरे साथ ऐसा हुआ था, मैंने एक बाग में घूमने जाता था शाम के टाइम, तो आप देखिए वहाँ से हम लोग फल तोड़ रहे थे, तो वहाँ जो भी बुजुर्ग व्यक्ति आते थे घूमने, तो वो उन्होंने समझाया, बताया, तो मैं भी इस हिसाब से मैं पढ़ता रहता था, तो मुझे लगता था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि मानता कौन था, तो तभी मुझे लगा कि ये भी सही बोल रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? दो, आठ, दस, सोलह। तो याद रखिए आठ होते हैं। एक बाइट में आठ बिट होते हैं। एक बाइट दो निबल से मिलकर बनती है। एक बाइट बराबर आप देखेंगे आठ बिट बराबर दो निबल आपको देखने को मिलेगा, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। सत्तावन में क्या लगाओगे? B option. अंठावन क्वेश्चन कह रहे हैं आपसे, न्यूनतम मेमोरी साइज की इकाई को की इकाई चुनिए। न्यूनतम मेमोरी साइज की इकाई चुनना है, K B, M B, G B, T B. तो ये तो मुझे लगता है कि आपको मालूम होना चाहिए क्या है के बी। आप लोग नेट चलाते रहते हैं तो आप सभी को मालूम होगा इसका तो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, बाइनरी भाषा में कितने अंक होते हैं? बाइनरी भाषा में कितने अंक होते हैं? दो, तीन, चार या फिर सोलह। तो याद रखिए दो होते हैं। इसे मशीन भाषा भी कह देते हैं आप लोग, जीरो वन और वन, जीरो वन, ठीक है, जीरो और वन, दो। इसमें ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने साठ। ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? Personal computer, super computer, laptop, notebook. तो याद रखिए सुपर कंप्यूटर ये सबसे बड़ा, सबसे तेज और महंगा है। इस, इसकी कार्य क्षमता क्या होती है? उच्च होती है, इसीलिए महंगा आता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकसठ, भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक किसे कहते हैं? रघुनाथ माशेलकर, विजय भाटकर, जयंत नार जयंत नार्लिकर और नंदन नील नीलेकणी। तो याद रखिए विजय भाटकर, विजय भाटकर को।
इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है बासठ, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर भाषा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर भाषा नहीं है? बेसिक, सीसी, जावा, फ्रंट वर्स। तो याद रखिए कि बाकी तीनों हैं, ए भी है, बी भी है, सी है, लेकिन फ्रंट वर्स नहीं है, ठीक है। और ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये वैसे आपका एप्लीकेशन है, बाकी तीनों भाषाएं हैं, तो आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे बासठ में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ, कंप्यूटर में कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता है? कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? कंप्यूटिंग, प्रोसेसिंग, अंडरस्टैंडिंग, आउटपुटिंग। तो याद रखिए कि अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। तिरसठ में क्या लगाओगे बताइए? सी ऑप्शन लगाओगे, ठीक है। बाकी सभी काम करता है आपका कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंसठ, कंप्यूटर में जहां एसेसरीज जुड़ती है उसे क्या कहते हैं आप लोग? पोर्ट कहते हैं, रिंग कहते हैं, बस कहते हैं या जिप कहते हैं? तो याद रखिए इसे आप लोग पोर्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? पोर्ट कहते हैं। जैसे यूएसबी आप लोग जानते हैं, ये भी पोर्ट होता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंसठ, प्रथम पृष्ठ जो सामान्यतः आप वेबसाइट पर देखते हैं वह होता है, क्या कहलाता है उसे? और वैसे मुझे लगता है कि इसे तो आप लोग जानते होंगे, होम पृष्ठ कहते हैं, जिसे गृह पृष्ठ कहते हैं, ठीक है। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, ये तीनों आपके गलत रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर 2016 के ग्रीष्म ओलंपिक खेल प्रस्तावित हैं? Rio de Janeiro, Glasgow, Athens, Durban. तो याद रखिए ये रियो डी जेनेरो में थे। और वैसे आपको बता दें कि देखिए 2015 का पेपर है, इसलिए आपको बताऊं कि एक तरह से उसी समय का करंट अफेयर्स पूछा जाएगा। अभी आप लोग अभी का करंट अफेयर्स पढ़ रहे होंगे। अगला क्वेश्चन है, 2015 की विम्बलडन चैंपियनशिप पुरुष एकल का विजेता कौन था? विम्बलडन का, ये इसमें आपको बताना है कि, तो याद रखिए Federer, Novak जोकोविच, Rafael Nadal, Andy Murray. तो याद रखिए इसमें आपके नोवाक जोकोविक, जोकोविक थे, ठीक है। रोजर फेडरर को हराया था इन्होंने। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ का मुख्यालय कहाँ है? मध्य प्रदेश क्रिकेट संघ का मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? ग्वालियर, इंदौर, भोपाल, जबलपुर। तो याद रखिए कि इंदौर, कहाँ? इंदौर, ठीक है। और mppsc की कोचिंग के लिए आप लोग जाते भी होंगे। संध्या अग्रवाल का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? ये भी आपका करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ है। तो याद रखिए हॉकी से, क्रिकेट से, चेस से या टेबल, टेबल टेनिस से। तो याद रखिए क्रिकेट से है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहे।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्तर, और याद रखिए क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। राष्ट्रीय खेल दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? उनतीस अगस्त, उन्नीस अगस्त, उनतीस अगस्त, उन्नीस, उनतीस जुलाई, बीस सितंबर, उनतीस सितंबर। तो याद रखिए ये आपका उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। कब? उन-, उनतीस अगस्त को। और महान हॉकी खिलाड़ी आप लोगों ने सुने होंगे मेजर ध्यानचंद साहब को, उनके जन्म दिन पर मनाते हैं इसे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? चार, सात, आठ, छः। तो याद रखिए इसमें चार होते हैं। कितने होते हैं? चार होते हैं। क्रिकेट में कितने होते हैं ये तो आपको मालूम ही होगा, बताइए नीचे। नरेंद्र हिरवानी ने किस टीम के विरुद्ध एक टेस्ट में, टेस्ट मैच में सोलह विकेट लिए थे? England, West Indies, Pakistan, Bangladesh. तो ये था आपका वेस्ट इंडीज, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। क्या लगाओगे? B option. अगला क्वेश्चन हमारे सामने तिहत्तर, ऐशबाग स्टेडियम किस शहर में? इंदौर में, ग्वालियर में, भोपाल में, जबलपुर में। तो ये आपको सभी को मालूम होगा कि भोपाल में है। कहाँ है? भोपाल में है। अगला क्वेश्चन है, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे किस तिथि को लागू किया गया था? मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे किस तिथि को लागू किया गया था? अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे, पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, सत्रह नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे। तो याद रखिए ये आपका अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लागू किया गया था, ठीक है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे का क्या उद्देश्य था? फिर से आप लोग सुन लीजिए, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे का क्या उद्देश्य था? मानव अधिकारों को बेहतर संरक्षण, मानव अधिकार सुरक्षा आयोग का गठन, राज्य में मानव अधिकार सुरक्षा आयोग का गठन, उपयुक्त में से सभी, इसके सभी उद्देश्य थे। यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, राष्ट्रपति द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में मानवाधिकार संरक्षण अध्यादेश संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जारी किया गया था? देखिए वैसे आपको बता दूं कि देखिए जब आपकी लोकसभा राज्यसभा ना चल रही हो, सदन आपके ना चल रहे हो संसद के, उस समय राष्ट्रपति के पास शक्ति है एक तरह से कि वो अध्यादेश ला सकते हैं आर्टिकल एक सौ तेईस के तहत। तो इसमें ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। आप लोगों को बताना है कि राज्यपाल को अध्यादेश लाने की शक्ति किस आर्टिकल के तहत दी गई है, और याद रखिए इसमें उतनी ही इस कानून में शक्ति रहती है इस अध्यादेश में जितनी की हकीकत में जो प्रोसेसिंग से बनकर राज्यसभा लोकसभा में बनता है आपका कानून, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है सतहत्तर, रानी दुर्गावती ने मध्य प्रदेश किस क्षेत्र में शासन किया था? रानी दुर्गावती का नाम आप लोग सुने होंगे, इन्होंने मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में शासन किया था? गोंडवाना, महाकौशल, विंध्य प्रदेश, ग्वालियर। तो याद रखिए गोंडवाना की बात हो रही है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और इनका जन्म 5 अक्टूबर उन्नीस पंद्रह सौ चौबीस में हुआ था बांदा उत्तर प्रदेश में, और इनकी डेथ जबलपुर में हुई थी 24 जून 1564 में, ठीक है, जबलपुर में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, सेंधवा में किसके नेतृत्व में आदिवासियों ने आंदोलन किया था? अठहत्तरवां क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, सेंधवा में किसके नेतृत्व में आदिवासियों ने आंदोलन किया था? भीमा नायक, कोंडू, गंजन सिंह, बीरसा। तो याद रखिए भीमा नायक के, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, उन्यासी क्वेश्चन है हमारे सामने। भील जनजाति भारत में सबसे अधिक पाई जाती है। भील जनजाति भारत में सबसे अधिक पाई जाती है राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। तो याद रखिए मध्य प्रदेश में, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक खासकर आप देखेंगे धार वाला क्षेत्र है, अलीराजपुर वाला, झाबुआ, खंडवा, खरगोन, इस क्षेत्र में अधिक देखने को मिलेगी भील जनजाति। अगला क्वेश्चन है इकहत्तर, माफ करिए अस्सी, उल्टे कहाँ भाग रहे हैं हम लोग, इकहत्तर की तरफ, अस्सी की तरफ चलिए। तिहत्तरवां संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला पहला राज्य कौन था? ये पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित था। मध्य प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश, राजस्थान। तो याद रखिए मध्य प्रदेश था आपका, क्या था? मध्य प्रदेश था। और इस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थानों में महिलाओं के आरक्षण की भी बात की गई थी, समझ रहे हैं आप लोग। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इक्यासी, मध्य प्रदेश शासन द्वारा संगीत के क्षेत्र में दी जाने वाली फेलोशिप कौन सी है? श्रीकांत वर्मा, अलाउद्दीन खां, चक्रधर सिंह, अमृता शेरगिल। तो ये तो मुझे लगता है कि आपको मालूम होना चाहिए कि अलाउद्दीन खां, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयासी, क्या कह रहा है? विष्णु चिंचालकर कौन थे? चित्रकार थे, शिल्पकार थे, कहानीकार थे, साहित्यकार थे। तो याद रखिए चित्रकार थे। इनका जन्म आपको बता दूं कि 15 सितंबर 1917 में मध्य प्रदेश के देवास में हुआ था। अगला क्वेश्चन हमारे सामने तिरासी, संत सिंगाजी मध्य प्रदेश किस क्षेत्र के निवासी थे? संत सिंगाजी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के निवासी थे? बुंदेलखंड, बघेलखंड, मालवा, निमाड़। तो याद रखिए निमाड़ के थे। उन्हें पशु रक्षक देव के रूप में पूजा जाता है आज भी, मशहूर संत थे सिंगाजी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरासी, ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश पशु चिकित्सा एवं पशु पालन विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? महू में, जबलपुर में, सागर में, रीवा में। बताइए।
तो जबलपुर में है ये। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका, ठीक है। गणेश शंकर विश्व गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित? खेल से है, उत्कृष्ट समाज सेवा से है, संगीत से, पत्रकारिता से। बताइए किससे संबंधित है? तो ये पत्रकारिता से संबंधित है। क्या लगाओगे? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है छियासी, मध्य प्रदेश में करेंसी प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है जहां पैसा छपता है? देवास में है, नीमच में है, होशंगाबाद में है, गुना में है। तो याद रखिए देवास में है ये। अगला क्वेश्चन है छियासी सतासी, धूपगढ़ चोटी कहाँ है? सतपुड़ा रेंज में है, मेकाल रेंज में है, बिंद रेंज में है, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिए ये कहाँ है? धूपगढ़ चोटी सतपुड़ा रेंज में है और इसकी ऊंचाई तेरह सौ पचास मीटर है। ये आप पचमढ़ी की जो चोटी देखते हैं ना वहीं स्थित है, आपको देखने को मिलेगा। ए ऑप्शन सतासी में बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है अठासी, बिखरे मोती के रचयिता कौन है? बिखरे मोती के रचयिता मुक्तिबोध, अग्रे, सुभद्रा कुमारी चौहान, दिनकर सोनवलकर। तो याद रखिए इसमें क्या होगा? सुभद्रा कुमारी चौहान, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। त्रिधारा, सीधे सीधे चित्त, मेरा नया बचपन, वीरों का कैसा हो बसंत, ये सभी आपको मालूम होना चाहिए कि सुभद्रा कुमारी चौहान की एक तरह से रचनाएं हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है नवासी, क्या कह रहा है नवासी? नौकायन के क्षेत्र में मध्य प्रदेश में से अर्जुन अवार्ड प्राप्त कौन है? जी एल यादव, शिवेंद्र सिंह, सुनील कीर, रूप सिंह मल्लार। बताइए। तो याद रखिए G L Yadav, A option बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नब्बे, माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला थी कौन थी? जंको ताइवी, कारोलिन मैकेल्सन, बे, फिर सी ऑप्शन क्या कह रहा है? बे बेल्टीना टेरेस्कोवा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए ये थी जंको ताइवी। माउंट एवरेस्ट शिखर पर पहली महिला जंको ताइवी थी। उन्होंने आप देखेंगे उन्नीस सौ पचहत्तर में माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इक्यानवे, फैथोमीटर का उपयोग किसे मापने में किया जाता है? फैथोमीटर का उपयोग किसे मापने में किया जाता है? भूकंप, वर्षा, समुद्र की गहराई, ध्वनि तीव्रता। तो याद रखिए समुद्र की गहराई मापने में आपका फैथोमीटर का उपयोग करते हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन है आपके सामने बानवे, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान की क्षेत्रीय अनुसंधान शाखा मध्य प्रदेश के किस जिले में देखने को मिलेगी? बैतूल में, जबलपुर में, इंदौर में, मंडला में। तो याद रखिए जबलपुर में आपको देखने को मिलेगी। कहाँ में देखने को मिलेगी? जबलपुर में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरानवे, माइक्रोस्कोप का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अध्ययन करने में किया जाता है? माइक्रोस्कोप की बात हो रही है।
दूर की वस्तुएं, पास की वस्तुएं, छोटी वस्तुएं, सूक्ष्म एवं पास की वस्तुएं। तो याद रखिए सूक्ष्म एवं पास की वस्तुओं को देखने के लिए एक तरह से इसका उपयोग करते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है चौरानवे, किस रक्त समूह का व्यक्ति सार्वभौमिक प्रदाता हो सकता है? ओ, ए, ए, बी, ए, बी। तो याद रखिए एक ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, ओ, ये सभी को दे सकता है, ठीक है, सार्वभौमिक प्रदाता सबको देने वाला होता है। अगला क्वेश्चन है पंचानवे, दूध, दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर, हाइग्रोमीटर। तो याद रखिए ये लैक्टोमीटर द्वारा मापते हैं। आप लोग एक लैक्टोमीटर रख लीजिए घर में दूध को चेक करने के लिए कि सही ले आ रहा है आपका दूध वाला या नहीं। अगला क्वेश्चन है छियानवे, भूकंप की तीव्रता किससे माप, मापी जाती है? बैरोमीटर, हाइड्रोमीटर, पोलो, पॉलीग्राफ, सिस्मोग्राफ। बताइए। तो याद रखिए सिस्मोग्राफ से। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। भूकंप की तीव्रता की बात हो रही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने संतानवे, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की खोज ने खोज की थी पेनिसिलिन की, एक्सरे की, स्टेप्टोमाइसिन की, टेलीफोन की। बताइए किसकी की थी? पेनिसिलिन की। पेनिसिलिन की टीका था, खोज इसकी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी, ठीक है, एंटीबायोटिक। क्वेश्चन है अंठानवे, वर्ष का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? 21 मई, 21 जून, 22 दिसंबर, 25 पच्चीस दिसंबर। बताइए। तो 21 जून होता है, योगा डे, समझ रहे हैं आप लोग, उसी दिन की बात हो रही है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, गांधी शांति पुरस्कार 2013 का विजेता हैं एक संगीतक, एक लोक कलाकार, लोक कलाकार, एक चित्रकार, एक पर्यावरणविद। तो ये थे आपके एक पर्यावरणविद। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 100, अंतिम क्वेश्चन, 11 अक्टूबर 2014 को लोक नारायण जयप्रकाश नारायण के जन्म दिवस की वर्षगांठ पर कौन से कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया? स्वच्छ भारत अभियान, डिजिटल इंडिया, प्रधानमंत्री जनधन योजना, सांसद आदर्श ग्राम योजना। तो याद रखिए सांसद आदर्श ग्राम योजना। लेकिन आप सभी जानते हैं कि पहली बार तो जब सांसदों द्वारा गांव एक तरह से गोद लिए गए उस समय तो काफ़ी अच्छे गांव थे, लेकिन बाद में ये घटती गई इनकी संख्या। तो ये था आपका MPPSC prelims का 2015 का पहला क्वेश्चन पेपर, और इस पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है। चलिए तो आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए। हम लोग मिलते हैं MPPSC prelims के 2016 के क्वेश्चन पेपर को देखेंगे और विस्तार से उस पर भी हम लोग बात करेंगे।